जब तक सांसें चलेगी हिंदू जगाता रहूंगा, सेवा मुझे दी राम ने, सेवा मैं करूंगा। कारागृह में जो पैदा हुआ, कारागृह में ही बैठा है क्यों? हम हैं संतान श्री कृष्ण की, फिर भी हिंदू मौन है क्यों? जब तक सांसें चलेगी भगवा लहराता रहूंगा, सेवा मुझे दी राम ने, सेवा मैं करूंगा।
मित्तल साहब, कह सकते हैं सीधा सीधा धमकी जरूर कहेंगे कि अगर आए तो सिक्योरिटी लेकर आए, लेकिन एक इल्जाम भी आप पर लग रहा है कि BJP का आप प्रचार करते हैं, कहीं भी कार्यक्रम होते हैं, कितनी सच्चाई है?
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मैं सनातन का प्रचार करता हूं, BJP का प्रचार नहीं करता। मैं अगर प्रचार BJP का करूंगा तो BJP के मंच पे करूंगा, धार्मिक मंच पर नहीं। हाँ, धार्मिकता को लेकर, अगर राम मंदिर को लेकर मुझे बोलना पड़ता है, राम जी के भजन में मथुरा को लेकर बोलना पड़ता है, अयोध्या को लेकर बोलना पड़ता है, काशी को लेकर बोलना पड़ता है, तो कहीं ना कहीं लोगों को समझाने के लिए यह भी कहा जाता है कि अगर डॉक्टर मनमोहन सिंह जी भी राम मंदिर का फैसला लेकर आते, अब उनका भी नाम ले देते। और बात रही BJP के प्रचार की, तो उसके लिए अलग मंच बने, BJP के मंच बने। हम कलाकार हैं, कलाकारों को बुलाया जाता है देश के अंदर, जिनके पास पद्मश्री है, राष्ट्रपति अवार्ड है, वो भी गाते हैं, मंचों पे गाते हैं, हर एक राजनीति के मंच पे गाते हैं, चाहे वो भाजपा का हो चाहे Congress का हो। कलाकार को बुलाया जाता है, वो जाता है।
जी, लेकिन सर जिस तरह से ये विवाद हो रहा है सामने, सचिन गालव क्योंकि Congress के पार्षद भी हैं और उनका कहना है कि वो उनका प्रोग्राम नहीं होने देंगे, बड़ा क्लियर है। हालांकि जैसे आपने बताया कि राजस्थान हो या छत्तीसगढ़ हो, पहले भी इस तरह की दिक्कतें आपको पेश आई हैं?
देखिए, सचिन गालव जी कौन है मैं तो कभी मिला नहीं इनसे, ना मैं इनको जानता, लेकिन हाँ हमारे छोटे भाई हैं क्योंकि हमारे शहर में रहते हैं और जिस तरीके की वो धमकी दे रहे मुझे नॉर्मली कॉल करके भी पूछ लेते, तो मैं उनको साधारण तरीके से श्योरिटी देता कि कोई ऐसी बात ही नहीं है भाई, आपने फिर भी कहा है, हम फिर भी ध्यान रखेंगे, ऐसा कोई संदर्भ नहीं आएगा आपके सामने कि जिससे आपके मन को ठेस पहुंचे। और बात रही बाकी जगहों की भी, तो बहुत सारी जगह ऐसी होती है। अब दिल्ली में कई बार कीर्तन होता है तो किसी को कार्ड देने चले जाते हैं तो वो कहते हैं हम तो नहीं आते, तो ज्यादा ही राम राम करते हैं। राजस्थान में कई प्रोग्रामों में दिक्कत आई, साउंड बंद कर देते हैं गाते हुए, पूरा भजन चलेगा, जैसे ही जो राम को लाए शुरू करेंगे साउंड बंद करवा देंगे। छत्तीसगढ़ में ऐसा हुआ अभी रायपुर में दो साल पहले। तो ये चीजें मैंने तो झेली है अपने साथ और झेलता आ रहा हूँ, लेकिन कब तक झेलूंगा ये नहीं पता मुझे, लेकिन रुकूंगा मैं भी नहीं, क्योंकि जो भजन मुझे भगवान ने दिया है और लोगों ने उसको प्यार दिया है, अगर वो गलत होता तो करोड़ों व्यूज उसको ना मिलते और एक अलग जन जागरूकता क्या बात ना होती। तो यही भजन हम पीयू में भी गाएंगे, जो राम को लाए हम उनको लाएंगे, समझा कर गाएंगे। तो मुझे नहीं लगता इस भजन में कोई ऐसी चीज है। हाँ, भाजपा को ये गाना अच्छा लग गया हो तो वो उसको यूज कर रही है। ऐसे 2009 में भी एक जय हो गाना आया था जिसको सलमान खान की मूवी का, तो उसको भी आ, आ, Congress ने यूज किया था।
सलमान खान।
तो करते ही हैं। अब आप रील्स देख लीजिए कांग्रेसी नेताओं की, भाजपा के नेताओं की, गाने तो हर कोई यूज करता है, तो अब वो पर्टिकुलरली उस पार्टी का नहीं हो जाता ना।
लेकिन सर रीजन क्या है? क्योंकि आपने कहा कि पंजाब में अगर कोई मेरा को-, अ, कार्यक्रम होता है तो डीएसपी या ऑफिसर्स कॉल करते हैं कि भाई गाना कौन सा गा रहे हो, ध्यान से गाना, ऐसा क्यों रीजन?
मुझे नहीं समझ आता। या तो ये सियासतें जो एक स्पेशल किसी धर्म को खुश करने के लिए काम करती हैं, वो चाहती हैं कि भाई इस तरीके के गाने यहाँ पर ना गाए जाएं। लेकिन मैं, मुझे समझ नहीं आती ऐसा क्यों होता है। कई बार मैं बैठकर मंच से पहले जब ऐसी बात होती है तो एकदम से मानसिकता बिगड़ जाती है कि मंच पे जाकर करेंगे क्या, क्योंकि किसी चीज को टोका जाए बार बार तो ये जुबान ही तो है, वो मानसिकता हिल जाती है। अब कलाकार के साथ एक देश के अंदर ऐसा व्यवहार होता हो, कई बार दिल भी भर जाता है, लेकिन कोई हल नहीं होता। अब जिस तरीके से ये काम हो रहा है, सचिन गालव जी बोल रहे हैं कि आप पीयू में आकर भजन नहीं गा सकते, आप BJP का प्रचार करते, तो मैं 26 साल से भजन गा रहा हूँ, तो मेरी 26 साल की भक्ति क्या क्षीण हो गई है? क्या सचिन गालव जी की जितनी उम्र है उस उतने तो साल मुझे गाते हुए हो गए और भजन गाते हुए हो गए। तो कोई उंगली उठाता है तो पहले सोच के उठाए कि हम किस पर उंगली उठा रहे हैं। देश के अंदर पहले संत खत्म हो गए Congress के राज में, अब क्या कलाकार भी खत्म हो जाएंगे? ये सोचने वाली बात है। ये कोई राजनीति का विषय नहीं है। मेरे जैसे और भी कलाकार जो चाहकर भी गाना नहीं बना पाएंगे जब ऐसी बातें उठेंगी, तो ये किसको दबाना चाहते हैं? लेकिन 9 तारीख का पहला दिन है विक्रम संवत का, मुझे तो लगता है ये, ये भी उनको इस कार्यक्रम से पता लगा होगा कि विक्रम संवत का पहला दिन है। उस दिन पंजाब यूनिवर्सिटी में नौजवान इकट्ठे हो रहे हैं, भजन सुनना चाहते हैं, तो सुनने दें। आप भी नेता हैं, आप भी दलबल के साथ आओ, बैठो वहां, सुनो। अगर आपको ऐसा कुछ लगे तो आप विरोध कर सकते हैं। मैं
क्योंकि सर एक सवाल हो रहा है, क्योंकि चंडीगढ़ में चर्चाएं थी, हालांकि आपने वीडियो भी शेयर किया था कि kanhiya mittal को लोकसभा की सीट में उतारा जा रहा है।
किसी ने व्हाट्सएप पे डाल दिया था और हमारे बड़े भाई अभी नरे-, नायब सिंह सैनी जी सीएम बने हरियाणा के, आज के ताल्लुक थोड़ा ना मेरे उनसे। वो जब नारायणगढ़ से दो हजार,
काफी पुराने संबंध है।
दो हजार बारह से जब जिला अध्यक्ष बने थे, तब से मेरे संबंध थे कि मैं दोस्तियां तोड़ दूं लोगों से किसी के चलते। कोई तोड़ता है क्या? आप, हम तो खुश होते हैं कोई रेस करता है तो। सचिन गालव जी भी एक दिन मुख्यमंत्री बन जाएंगे, हम तो ये वो सोचते हैं कि वो बन जाए एक दिन किसी Congress में, कहीं, कहीं Congress आ जाए तो, तो अच्छी चढ़ाई के लिए सोचते हैं। अब उसमें, अ, ये विवाद ला देना कि मैं उन्हीं का सपोर्टर हूं, तो मैं तो, अ, राजस्थान में भी अरविंद केजरीवाल जी के लिए भी पंजाब में कई मैंने कार्यक्रम किए। तो ऐसा नहीं, धार्मिकता को लेकर राजनीति नहीं करनी चाहिए।
सॉन्ग सुनना चाहेंगे क्योंकि आप तो हो ही फेमस, उसी लिए कौन सा सॉन्ग सुना रहे हैं, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं। हालांकि चलो विवाद,
मैं, मैंने, मैंने एक गाना अभी सिलेक्ट किया है, उसको मैं पीयू में सुनाऊंगा।
अच्छा, मतलब आपने दिमाग में रखा है कि
नहीं, मैंने बिल्कुल, जब ऐसी मानसिकता के लोग हैं तो फिर, अ, भजन भी थोड़ा सा और टेस्ट चेंज होना चाहिए।